जैहिंद, तो फ्रेंड आज के सेशन में मैं आपको एक golden rule बताने वाला हूँ किसी भी competitive exam को crack करने के लिए जब भी हम किसी competitive exam का नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में काफी सारे candidates की picture आती है competition दिमाग में आता है कि इतने सारे candidates हैं, इतनी seats हैं, ये percentage है success का जो की हमें बहुत कम लगता है जिसकी वज़ा से हम कहीं न कहीं panic हो जाते हैं, anxiety फिल करने लग जाते हैं कि मैं कैसे इतनी एक छोटी percentage में आ पाऊंगा हमारा सोच, हमारा mindset बहुत matter करता है किसी भी competitive exam को crack करने के लिए अगर हमारा mindset सही है, हम चीजों की तरफ एक सही approach रख रहे हैं, तो definitely हम उस चीज में success हासिल कर लेंगे बट अगर हमारा mindset ही सही नहीं है, हम चीजों को सही नजरिये से देखते ही नहीं है, तो हमें success नहीं मिलने वाली है so mindset बहुत matter करता है, एक चीज जो बहुत important है वो यह है कि आपको किसी भी competitive exam को इस तरह से नहीं देखना है कि यहां लाखों candidates हैं और कुछ 100 या कुछ 1000 seats हैं तो इसमें competition बहुत जाद है, मैं पता नहीं इसमें आ पाऊंगा या नहीं आ पाऊंगा, आपको इस तरह से नहीं देखना है, आपको भीड पे focus नहीं करना है आपको इस चीज़ पर focus करना है, इस चीज़ को identify करना है कि ये competitive exam मुझसे क्या-क्या मांग रहा है, क्या demand रखता है, क्या चीज़ें हैं जो अगर मैं fulfill करूंगा तो definitely इस competitive exam को crack कर पाऊंगा, हर competitive exam अपने आप में unique है, हर competitive exam आपकी different skills को assess करता है, तो आपको उन skills को निखारना ह है, अपने आपको day by day निखारना है, मेहनत करनी है, ताकि आप वो skill set achieve कर सको, आपने कभी filter paper देखा है, आप एक filter की तरह imagine करो इस चीज़ को competitive exam के process को, आपको एक fine particle बनना है, जब आप किसी चीज़ को, किसी mixture को filter करने की कोशिश करते हो, तो उसमें से सिर्फ और सिर्फ fine particles ही पास हो पाते हैं, same way competitive exam है, जिस भी competitive exam कि आप preparation कर रहे हो, अगर आपने उसको समझ लिया, उसके process को समझ लिया, कि ये exam मुझसे क्या चाहता है, कौन कौन से skills चाहता है, और उसके बाद मेहनत करते हुए, दिन रात मेहनत करते हुए, आपने अपनी वो skills उस level तक निखार ली तो दुनिया की कोई ताकत आपको वो competitive exam crack करने से नहीं रोक सकती, चाहे उसमें जितनी भी कम सिटे हो, competitive exam भी एक filter की तरह ही है, जिस तरह से filter पे जब आप लाखों particles रखते हो, तो filter अपने through सिर्फ और सिर्फ fine particles को ही जाने देता है, वही fine particles जो उसके defined parameters को fulfill करते हैं, उसी त तो आपका focus भीड पे नहीं होना चाहिए, आपका focus होना चाहिए इस चीज को identify करने पे कि मेरा competitive exam मुझसे क्या चाहता है, कौन-कौन से skills चाहता है और किस level तक चाहता है, ये चीज़े आप जान पाओगे syllabus को ध्यान से analyze करके, previous year question papers को देखके, cut off के pattern को देखके, इन चीज़ में आपके speaking skills, writing skills, reading skills, किसी में mixture of these skills, so आपको ये चीज़ identify करनी होगी, so दोस्तो भीड से डरना छोड़ो, आपके अंदर कोई कमी नहीं है, कमी है तो सिर्फ skill level की, उसको एक adequate level तक लेके जाओ, खुद पे भरोसा रखो, और इस competitive exam के filter से successfully pass हो, जाहिंद!